रेखांकन के समय पौधा लगाने वाले बिंदूओं पर खूटिया गार दी जाती हैं बाद में इनी चिन्धों को आधार मानकर गड़े बनाय जाते हैं पौधों को कितनी गहराई में रोपे ताकि उनकी बढ़वार अच्छी हो और वो हमेशा स्वस्त रहें इसके लिए गड़े बनाने और उसे भरने की क्रिया को भी करीब से जानना ज़रूरी है तो चलिए लेते हैं पूरी जानकारे पौध की जगह खूटियों को मध्यमान कर एक मीटर गुणा एक मीटर गुणा एक मीटर की माप से या व्रिक्षों के अनुसार आवश्यक माप का गड़ा खोद लेते हैं गड़ा खोदते समय उपर की गहरे रंग की मिट्टी को एक तरफ और नीचे की मिट्टी को दूसरी तरफ रखना चाहिए तैयार गड़े को कम से कम 20-25 दिनों के लिए खुला छोड़ देना चाहिए जिससे कीड़ा एवं उसके अंडे तेज धूप और हवा से नश्ट हो जाए अब नीचे और उपर की मिट्टी से कंकड पत्थर चुन कर फेक दे इसके बाद नीचे की मिट्टी में 20-25 किलोग्राम कंपोस्ट खाद मिलाकर गड़े में भरने के बाद ठीक तरह से दबा दें अब उपर की मिट्टी में 20-25 मिलिलिटर क्लोरो पाईरिफॉस को थोड़े पानी में मिलाकर मिट्टी में मिला दे ध्यान रहे कि उर्वरक डालने के बाद मिट्टी को पैरों से दबा देना चाहिए अब आपको बता दे कि गड़ा जमीन की सता से 10 से 15 सेंटिमीटर उपर तक भरना चाहिए